अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम general safety के बारे में बात करेंगे कि कंस्ट्रक्शन की फील्ड में general safety rules कौन कौन से होते हैं। Safety is paramount in the construction industry to protect workers from potential hazards. Workers को मुमकिन ख़तरात से बचाने के लिए तामीराती सनअत में हिफाजत सबसे अहम है। Here are some general safety rules commonly followed. यहाँ पे कुछ जनरल हिफाजती असूल हैं जिनकी आमतौर पर पैरवी की जाती है, जिनको फॉलो किया जाता है, जिसमें सबसे पहले है पर्सनल प्रोटेक्टिव Equipment, यानी कि ज़ाती हिफाजती साजो सामान। Workers must wear appropriate PPE including hard hat, safety glasses, gloves and steel toe boots to protect themselves from falling objects, flying debris and other hazards. Workers को मुनासिब पीपीई पहनना चाहिए, बशमूल जो safety हेलमेट्स हैं, safety के चश्मे हैं, जो safety ग्लव्स हैं, safety शूज़ हैं, ताकि वो गिरने वाली अशिया, उड़ने वाली जो डेब्रीज़ हैं और दीगर ख़तरात से ख़ुद को बचा सकें। स्कैफोल्डिंग safety, जो स्कैफोल्डिंग के रिलेटेड safety होती है, Erect and use scaffolding according according to manufacturer guidelines and ensure it is inspected regularly. Manufacturer के रहनुमा जो खतूत हैं उनके मुताबिक स्कैफोल्डिंग को खड़ा करें, इरेक्ट करें और इस्तेमाल करें और यकीनी बनाएं कि इसका बाकायदगी से मुआयना किया जाता है। Workers should be trained in safe scaffold use and wear fall protection or full body harness when working on or around scaffolding. Workers को स्कैफोल्डिंग के महफूज इस्तेमाल की तरबियत दी जानी चाहिए और जब वो स्कैफोल्डिंग पर या इसके इर्द गिर्द काम करते हैं तो इन्हें गिरने से बचाव या मुकम्मल फुल बॉडी हार्नेस पहनना चाहिए। Electrical safety. Workers must be trained in electrical safety procedures and know how to identify and avoid electrical hazards. Workers को इलेक्ट्रिकल safety के तरीक़ेकार में तरबियत दी जानी चाहिए और वो उनको इतनी अवेयरनेस होनी चाहिए कि बिजली के ख़तरात की शनाख्त और उनसे कैसे बचना है। Lock out tag out procedure should be followed when working on electrical equipment. जब भी आपने किसी इलेक्ट्रिकल Equipment के ऊपर काम करना है, कोई वर्किंग करनी है, मेंटेनेंस जॉब करनी है, तो उसके लिए आपने लोटो को प्रोसीजर को फॉलो करवाना है और करवाना है। Material handling. Use proper lifting techniques such as bending at the knees and lifting with the legs to avoid back injuries. Use mechanical aids like hoist or forklift for heavy or awkward loads. Lifting की मुनासिब तकनीक इस्तेमाल करें, जैसे घुटनों पर झुकना और टांगों से उठाना। कमर की जो चोटें हैं, कमर की जो इंजरीज हैं, उनसे बचने के लिए जो ऑकवर्ड लोड है या जो हैवी लोड है उसके लिए मैकेनिकल एड्स जैसे कि होइस्ट या फोकलिफ्ट वगैरह का इस्तेमाल करें। एमरजेंसी प्रोसीजर, हंगामी तरीक़ेकार। Have clear emergency procedures in place including evacuation plans, first aid kits and trained personnel to respond to emergencies such as fire, medical incident or accident. अपने जो वर्क प्लेस है उसके ऊपर वाज़ेह हंगामी तरीक़ेकार रखें, बशमूल जो एवैक्यूएशन रूट है, इनखला का जो रास्ता है उसका प्लान, इब्तदाई तिब्बी इमदाद की किट्स, आग और तिब्बी वाक़यात या हादसा जैसे हंगामी हालात को जो रिस्पॉन्ड करना है आपने, उसके लिए जो तरबियत एहलकार होते हैं, तरबियत याफ्ता जो लोग होते हैं, उनकी मौजूदगी या उनकी तरबियत करवाना, ताकि किसी भी इमरजेंसी की सूरत में, किसी भी जो है हादसे की सूरत में उनको रिस्पॉन्ड करना और जल्द से जल्द ज़ख्मियों को रेस्क्यू करना। Fall protection. Proper fall protection measures such as guardrails, safety nets or personal fall arrest system must be placed in place for work at height above certain threshold. गिरने से बचाव के मुनासिब इकदाम जैसे कि गार्ड रेल्स, हिफाजती जो जाल है, safety नेट या ज़ाती गिरने के जो निज़ाम है जैसे कि फुल बॉडी हार्नेस है, उसको मखसूस हदों से ऊपर की बुलंदियों पर काम करने के लिए अपनी जगह पर होना चाहिए। जब भी अपने वर्क एट हाइट करना है तो fall protection यानी कि फुल बॉडी हार्नेस लाजमी पहनना है। लैडर safety, सीढ़ियों की हिफाजत। Use ladder appropriately, ensuring they are in good condition, set up on stable ground and tied off if necessary. Never stand on the top of two rungs of ladder. सीढ़ी को मुनासिब तरीके से इस्तेमाल करें, इस बात को यकीनी बनाते हुए कि वो अच्छी हालत में है, मुस्तहकम ज़मीन पर सेट की गई है और अगर ज़रूरी हो तो उसको बांधें। कभी भी सीढ़ी के ऊपर दो जो रंग्स हैं उसके ऊपर खड़े ना हो। हैवी Equipment safety, भारी जो Equipment है उसकी safety. Only trained and authorized personnel should operate heavy machinery and equipment. सिर्फ तरबियत याफ्ता और जो ट्रेंड लोग हैं वो ही हैवी Equipment को चला सकते हैं, उनको सिर्फ ऑथराइज होना चाहिए। Proper maintenance and inspection of equipment are essential to prevent accidents. हादसात को रोकने के लिए जो Equipment की मुनासिब मेंटेनेंस है, जो देखभाल है, उसका इंस्पेक्शन ज़रूरी है। हैज़र्ड कम्युनिकेशन, ख़तरे से मुतल्लिक जो कम्युनिकेशन है। Ensure that all hazardous materials are properly labelled and that workers are trained in safe handling and storage of the material. इस बात को यकीनी बनाए कि तमाम ख़तरनाक मवाद पर सही तौर पर लेबल लगा हुआ है और वर्कर्स को इनके मवाद की महफूज हैंडलिंग और स्टोर करने की तरबियत दी गई है। रेगुलर ट्रेनिंग एंड इंस्पेक्शन, बाकायदा तरबियत और inspection. Conduct regular safety training session for all workers and supervisors to keep them informed about potential hazards and safe work practices. तमाम वर्कर्स और जो निगरान हैं, जो कारकुन हैं, उनकी बाकायदा हिफाजती तरबियत सेशंस का इनेकाद करें ताकि इन्हें मुमकिन ख़तरात और महफूज काम करने के तरीक़ों से आगाह रखा जा सके। Regular inspection of the work site should also be conducted to identify and address any safety concern promptly. किसी भी हिफाजती खदशात को फौरी तौर पर शनाख्त करने और इनसे निपटने के लिए काम की जगह का बाकायदा मुआयना भी किया जाना चाहिए। These general safety rules can help prevent accidents and injuries on construction sites, creating a safer working environment for everyone involved. ये जनरल हिफाजती असूल तामीराती साइट्स पर हादसात और चोटों को रोकने में मदद कर सकते हैं। इसमें शामिल हर फ़र्द के लिए काम करने का महफूज माहौल पैदा कर सकते हैं।